गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Thread Priorities के बारे में। पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को थ्रेड कंस्ट्रक्टर के बारे में बताया था और उसका यूसेज भी बताया था। यहाँ पर मैं जल्दी से अपनी playlist खोलूँगा और इसमें वीडियो नंबर 74 अभी हमारा जो है वो मैं बना रहा हूँ यहाँ पर, और मैं यहाँ पर इसको प्रोजेक्ट को खोलकर राइट क्लिक कर कर एक न्यू फाइल बनाऊँगा और यहाँ पर मैं लिखूँगा इसका नाम सी डब्ल्यू एच अंडर स्कोर और 74, और मैं यहाँ पर बात करने वाला हूँ Thread Priorities के बारे में। Thread Priorities, और यहाँ पर Thread Priorities में मैं यहाँ पर एक मेन मेथड बनाऊंगा। Thread Priorities की बात करने से पहले यहाँ पर मैं आप लोगों को थोड़ा सा JVM के बिहेवियर के बारे में बताना चाहता हूँ कि Java में जब बहुत सारे थ्रेड्स होते हैं तो Java में किस तरह से उनको रन किया जाता है JVM द्वारा। जो Java virtual machine होती है उसको एक रेडी क्यू मिलती है और ये रेडी क्यू के अंदर आपको वो सारे थ्रेड्स मिलेंगे जो कि रेडी टू रन हैं। तो अगर मैं बात करूं उन सारे थ्रेड्स की जो कि चलने के लिए तैयार हैं, तो उनमें से यहाँ पर मैं T one, T two, T three, T four, T five कुछ इस तरह से लिख देता हूँ। और ये जो रेडी क्यू है ये JVM द्वारा मेंटेन की जाती है, यानी कि JVM के पास इन पांचों थ्रेड्स को रन करने की जिम्मेदारी है। ठीक है, ये पांचों के पांचों जो थ्रेड्स हैं इनको रन करने की जिम्मेदारी JVM के पास है और उनको इन सबको CPU प्रदान कराना है। ठीक है, अब ये जो रेडी क्यू है ये JVM द्वारा मेंटेन की जाती है और थ्रेड शेड्यूलर कंपोनेंट स्पेसिफिकली एक ऐसा कंपोनेंट होता है JVM में जो कि इस चीज़ को मेंटेन करता है। अब यहाँ पर कौन सा थ्रेड कब रन होगा, उसको कितनी प्रायोरिटी दी जाएगी, ये सब हम Java के अंदर अपने एंड से स्पेसिफाई कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर आप लोगों को ले जाना चाहूँगा गूगल पर और हम यहाँ पर Java Thread Priorities के बारे में बात करेंगे और मैं यहाँ पर पसंद करूँगा ओरेकल का लिंक जो कि Thread Priorities की बात करता हो। तो यहाँ पर Java की Thread Priorities की बात इन लोगों ने करी हुई है। अब देखो, आप लोग Java में थ्रेड्स को तीन तरह की प्रायोरिटीज़ दे सकते हैं। मिन प्रायोरिटी जो कि बाय डिफ़ॉल्ट वन वैल्यू के साथ आती है, नॉर्मल प्रायोरिटी जो कि आपके पास बाय डिफ़ॉल्ट पाँच वैल्यू के साथ आती है, और मैक्स प्रायोरिटी दस के साथ आती है। मैक्स प्रायोरिटी का मतलब उस थ्रेड को सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाएगी। अब मान लो आप लोगों के घर में मैं आप लोगों से मिलने आ जाता हूँ और मैं कहता हूँ कि यार भाई या कैसे हो या फिर दीदी कैसी हो, तो आप में से जो कई लोग हैं वो मुझे अच्छी प्रायोरिटी देंगे, ठीक है, और मुझे बैठाएंगे, हो सकता है चाय भी मिल जाए एक कप पीने को। लेकिन अगर मेरी जगह शाहरुख खान या कैटरीना कैफ उनके घर में आ जाती है तो आपकी प्रायोरिटी उनको ज़्यादा होगी, मुझे कम होगी, क्योंकि वो एक सेलिब्रिटी हैं। तो इसी तरह ये जो प्रायोरिटी वाली चीज़ है ये यहाँ पर काम करती है Java में भी कुछ इस तरह की यार आप प्रेफर करते हो किसी और थ्रेड को एक थ्रेड के मुकाबले, आप चाहते हो वो चीज़ ज़्यादा रन हो, रन दोनों हो, लेकिन आप चाहते हो कि एक चीज़ को आप ज़्यादा फोकस दो, ज़्यादा प्रायोरिटी दो। ठीक है, तो ये जो चीज़ होती है इसे प्रायोरिटी कहते हैं। एक और एग्जांपल अगर मैं आप लोगों को दूं, मे बी आप लोग जो है अपने काम में व्यस्त हों और आपके दरवाजे पे कोई खटखटाता है और कहता है कि यार ये दस लाख रुपए हैं, ये बट रहे हैं यहाँ पर, इनको लेके जाओ, तो आप अपना काम छोड़ के वो दस लाख रुपए को लेना प्रायोरिटी समझोगे। तो प्रायोरिटी का तो मतलब सबको पता ही है यार, मैं बस यहाँ पर थोड़े से फनी एग्जांपल्स दे रहा था। अब यहाँ पर हम जल्दी से कोड में देखते हैं कि ये चीज़ किस तरह काम करती है, कौन से थ्रेड को आप कितनी प्रायोरिटी देना चाहते हैं, और ये तीन वैल्यूज़ होती हैं कांस्टेंट जावा थ्रेड क्लास के अंदर जो कि हम यूज़ कर सकते हैं थ्रेड को प्रायोरिटीज़ देने के लिए, ठीक है। तो थ्रेड को प्रायोरिटीज़ देने के लिए हम लोग इन वैल्यूज़ का इस्तेमाल करेंगे और तीन थ्रेड्स बना के कोड लिखेंगे। तो मैं यहाँ पर करूँगा क्या, जो मैंने पिछले वीडियो में थ्रेड क्लास बनाई थी ना, उसको दोबारा तो मैं बिल्कुल भी लिखना नहीं चाहता, क्योंकि यार ठंड बहुत हो रही है और मेरा हाथ जम चुके हैं, और मैं यहाँ पर इसीलिए इसको अपने आलस को मद्देनज़र रखते हुए इसका नाम टी एच आर वन करके एक नई क्लास बनाऊँगा, और मैं टी एच आर वन करके इसके कंस्ट्रक्टर को भी बनाऊंगा, और मैंने ये थ्रेड यहाँ पर बना दिया है। अब ये जो मैंने दो थ्रेड्स बनाए थे, मैं इन दोनों थ्रेड्स को यहाँ पर बनाऊँगा और T one, T two, T three, T four, T five मैं इस तरह से बनाऊंगा। अब मैं इनको ना नाम अभी दे भी सकता हूँ, नहीं भी दे सकता हूँ, जैसे कि आप लोगों को मालूम होगा T two, T three, T four, T five, और इन सबको मैं स्टार्ट भी कर सकता हूँ, ठीक है। तो मैं ज़रा यहाँ पर ये जो नाम है इनको मिटा रहा हूँ और यहाँ पर इनको कुछ इस तरह से करके मैं सेव कर दूँगा, और यहाँ पर मैंने new my T H R लिखा हुआ है, मैं इसको ज़रा वन कर देता हूँ, वन और वन और वन वन, और यहाँ पर मैं वन इस तरह से कर देता हूँ। और ये नेम वाली चीज़ जो है वो मैं अभी के लिए हटा लेता हूँ, ठीक है। या फिर मैं एक काम करूँगा, इनको ना नम, ना, नाम जो है इनका आ, कुछ दे ही देता हूँ, ठीक है। वन यहाँ पर भी, वन यहाँ पर भी, मुझे पता है बहुत बोरिंग है टाइप करता हुआ देखना मुझे, पर ठीक है यार। हैरी टू, फिर उसके बाद हैरी थ्री, फोर, यार मुझे इस तरह से करना चाहिए था इसको। तो यार कभी कभी ना ये सब चीज़ें भी करनी पड़ती हैं। फोर और फाइव मेरे हिसाब से यार पाँच मैंने ऊपर भी लिखे हैं तो सही है इतने, और इसको वन कर लेते हैं, ठीक है। तो ये पांच थ्रेड्स मैंने यहाँ पर बना दिए, ठीक है, T one, T two, T three, T four और टी फाइव, ठीक है। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, टी वन डॉट स्टार्ट करूँगा, सिमिलरली मैं टी टू डॉट स्टार्ट करूँगा, मैं टी थ्री डॉट स्टार्ट करूँगा, टी फोर डॉट स्टार्ट करूँगा, ठीक है। तो ये अलग अलग थ्रेड्स हैं जिनको मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है। अब मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि इसमें system dot out dot print L N करूँगा और यहाँ पर लिखूँगा थैंक यू और प्लस लिखूँगा दिस डॉट गेट नेम, यानी कि इस थ्रेड का नेम जो है वो यहाँ पर प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पर अगर मैं इसको अभी आप लोगों को रन करके दिखाऊंगा जिस तरह से, तो आप लोग यहाँ पर देखो thank you Harry three, Harry one, Harry four, Harry two, ये अपने किसी ऑर्डर में जो है रन होकर मुझे दिखा रहा है। मैं टी फाइव के साथ जुल्म नहीं करना चाहूँगा, उसको भी मैं यहाँ पर रन कर देता हूँ और टी फाइव को भी मैंने रन कर दिया उसका स्टार्ट मेथड देकर, ठीक है। अब आप देखो ये किस ऑर्डर में रन हो रहा है, थ्री वन फोर टू, ठीक है। मैं फिर से इसको रन करूँ अगर, तो ये देखो किस ऑर्डर में रन होगा, ये टू थ्री फाइव फोर वन में रन हो रहा है। मान लो मैं चाहता हूँ कि मेरा मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्रेड है, ठीक है, मैं इसको यहाँ पर लिख दूंगा मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है। मान लो फॉर सम रीज़न ये मेरा एक ऐसा काम है जो कि मुझे बहुत हाई प्रायोरिटी के साथ करना है। फॉर एग्जांपल अगर आप एक टेक्स्ट एडिटर में काम कर रहे हैं तो आपके कर्सर का ब्लिंक करना और आपके कीबोर्ड के इनपुट को रिसीव करना सबसे इंपॉर्टेंट काम होता है, ठीक है। और बैकग्राउंड में सेव करना जो है बहुत मीडियमिश प्रायोरिटी का होता है, और सर्वर को यूज़र का डेटा देना for improvement of the software, ये चीज़ भी काफ़ी लो प्रायोरिटी होती है, क्योंकि यार आप चाहोगे यूज़र को आपके सॉफ्टवेयर से पहले एक्सपीरियंस मिले, उसके बाद आप चाहोगे उसके डेटा को खींचना, अपने सर्वर पर भेजना, वो सब काम आप बाद में करोगे। पहले आप चाहोगे कि आपका जो यूज़र है उसको अच्छा एक्सपीरियंस मिले। अभी मैं इसको अगर रन करूँगा तो मोस्ट इंपॉर्टेंट वाला जो है वो देखो दूसरे नंबर पर रन हो रहा है, बट आइडियली मैं चाहूँगा कि मैं इसकी प्रायोरिटी को सेट करूँ और इसकी प्रायोरिटी को सेट करके थोड़ा बढ़ा दूँ, कुछ इतना तो बढ़ा दूँ कम से कम कि यार मुझे प्रॉब्लम ना हो, इसको लास्ट में मैं ना देखूं तो मैं क्या करूंगा, इसकी प्रायोरिटी को बढ़ा दूंगा। मैं यहाँ पर लिखूंगा T five dot set priority, और मैं सेट प्रायोरिटी में क्या दूंगा, मैं यहाँ पर लिखूंगा थ्रेड, और मैं यहाँ पर लिखूंगा थ्रेड डॉट मैक्स प्रायोरिटी, यानी कि मैं कहूँगा इसकी मैक्स प्रायोरिटी जो है वो सेट कर दो। अब इसी के साथ साथ मैं एक काम और करूँगा, इस चीज़ को ना वाइल ट्रू के अंदर डाल दूंगा। और वाइल ट्रू के अंदर पता है मैं क्यों डाल रहा हूँ, वाइल ट्रू के अंदर मैं इस चीज़ को इसलिए डाल रहा हूँ क्योंकि यार मैं चाहता हूँ कि सारे थ्रेड स्टार्ट हो जाएं और उसके बाद हम लोग देखें कि किसको ये कितनी प्रायोरिटी दे रहा है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर thank you this dot get name, यानी कि थ्रेड का नाम मैं यहाँ पर प्रिंट करा रहा हूँ, ठीक है। मैं इसको सेव करूँगा, राइट क्लिक करके अगर मैं आप लोगों को रन करके दिखाऊं तो आप लोगों को देखो शुरू में तो जो भी हो, लेकिन एक टाइम के बाद आपको जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्रेड है वो सबसे ज़्यादा दिखाई देगा। आप देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट वाला आपको बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहा है। अब देखो काम तो सारे हैं लेकिन ये सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी दे रहा है मोस्ट इंपॉर्टेंट वाले को, ठीक है। तो देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट वाला आप लोगों को सबसे ज़्यादा दिखाई देगा, ये सबसे ज़्यादा सी पी यू टाइम जो है ये दे रहा है मोस्ट इंपॉर्टेंट वाले को। अब जो डिफ़ॉल्ट प्रायोरिटी होती है जावा के अंदर वो होती है नॉर्मल प्रायोरिटी। तो मैं एक काम करूँगा, ये जो टी वन वगैरह की प्रायोरिटी है इसको मैं मिन प्रायोरिटी सेट कर दूंगा। तो मैं अगर इसको मिन प्रायोरिटी सेट कर दूँ कुछ इस तरह से, तो आप लोग देखो यहाँ पर T one, T two, T three और टी फोर के साथ भी यही कर देता हूँ मैं, ठीक है। टी फोर की मिन प्रायोरिटी जो है वो मैं सेट कर देता हूँ। और अब मैं इसको प्रोग्राम को वापस से रन आप लोगों को करके दिखाऊँ तो ये थोड़े थोड़े आप लोगों को दिखाई तो देंगे, बट मोस्ट इंपॉर्टेंट वाला जो है थ्रेड है वो आपको सबसे ज़्यादा दिखाई देगा क्योंकि इसकी प्रायोरिटी मैंने जो है सबसे ज़्यादा कर दी है। तो ये था हमारा प्रायोरिटीज़ का कोड जो कि मैं आप लोगों को समझाना चाहता था। इसको यार मैं स्टॉप कर देता हूँ, नहीं तो मेरा जो लैपटॉप है वो उड़ जाएगा हवा में, इसके पंखे वंखे सब घूमने लग गए हैं। अभी मैं यहाँ पर आप लोगों को एक बात और बताना चाहता हूँ कि ये जो प्रायोरिटीज़ होती हैं जावा प्रोग्रामिंग के अंदर, उन प्रायोरिटीज़ पर ज़्यादा आप लोग रिलाई नहीं कर सकते। जो प्रायोरिटीज़ होती हैं थ्रेड की वो जो है ओएस के द्वारा भी सेट की जाती हैं। तो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम क्या चाहता है प्रोग्राम से, ये भी बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है आपका प्रोग्राम किस तरह से रन कर रहा है उस चीज़ पर। यानी कि जब तक सीपीयू अवेलेबल है वो लो प्रायोरिटी थ्रेड को भी अवेलेबल करा दिया जाता है अगर मुमकिन हो तो। तो इस तरह से जो है आप लोग प्रायोरिटीज़ को जो है लेकिन जावा में सेट कर सकते हो अपने एंड से। आई होप कि आप लोगों को ये प्रायोरिटीज़ का वीडियो पसंद आया। ऐसे बहुत सारे और फंक्शंस हैं थ्रेड्स के जो कि मैं आप लोगों को अगले वीडियो में बताऊंगा। आई होप कि वो आप लोगों के सारे डाउट्स को क्लियर कर देंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक ये प्लेलिस्ट एक्सेस नहीं करी है तो यार इनको एक्सेस ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर मैंने स्टेप बाय स्टेप सब कुछ बता रखा है। कंप्लीट जावा कोर्स आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगा। आप लोग चैनल पर जाके प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर एक्सेस कर सकते हो प्लेलिस्ट को। और आई होप कि आप लोग को ये वीडियो पसंद आया। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.